नमस्कार, Swaraj Abhiyan प्रेस विज्ञप्ति 11 अगस्त 2015 जंतर मंतर पर पुलिस की बर्बर कार्रवाई। Swaraj Abhiyan तथा विभिन्न किसान संगठनों द्वारा समर्थित जय किसान आन्दोलन के जंतर मंतर पर चल रहे शांतिपूर्ण हल सत्याग्रह पर कल रात दिल्ली पुलिस के द्वारा बर्बर कार्रवाई की गई। किसान आंदोलन के संयोजक Yogendra Yadav, विधायक पंकज पुष्कर और करीब 100 साथियों को दिल्ली पुलिस ने जबरन और अलोकतांत्रिक तरीके से गिरफ्तार करके संसद मार्ग थाने ले गए। Swaraj Abhiyan सरकार के इस कायराना व अलोकतांत्रिक कार्रवाई की घोर निंदा करता है। रात साढ़े बारह बजे के आसपास जब जय किसान आन्दोलन के साथी हल सत्याग्रह अपने बाड़े में कर रहे थे, तब एकाएक भारी पुलिस बल ने सत्याग्रह स्थल को चारों तरफ से घेर लिया। Yogendra Yadav और अन्य साथियों के बहुत समझाने के बाद भी एसीपी यह मानने को तैयार नहीं कि यह आंदोलन शांतिपूर्ण और लोकतांत्रिक तरीके से हो रहा है। थोड़ी देर बाद पुलिस ने जबरन हल सत्याग्रह को समाप्त करने की कोशिश की और इसमें Yogendra Yadav सहित करीब 100 साथियों को घसीटते हुए बसों में भरकर संसद मार्ग थाने ले गई और सत्याग्रह स्थल को तोड़ दिया। इस झपट में Yogendra Yadav के कपड़े फट गए और कुछ साथियों को हल्की चोटें भी आई। बाद में Prashant Bhushan जी को Yogendra Yadav जी के वकील के साथ भी थाने में जाने से मना कर दिया गया था। किसी भी गिरफ्तार साथियों से मिलने नहीं दिया जा रहा था। प्रशांत जी सहित सभी साथी संसद मार्ग थाने के सामने उपस्थित हैं। प्रशांत जी ने कहा कि सरकार किसानों के अधिकारों की इस लड़ाई से इतना डर गई है कि वह दमन की नीति पर उतारू हो गई है, परंतु हम ऐसा होने नहीं देंगे। हमारे मीडिया के राष्ट्रीय मीडिया प्रभारी अनुपम को भी गिरफ्तार कर लिया गया है, इसलिए किसी भी सूचना व बातचीत के लिए आशुतोष से नौ पाँच छः शून्य छः शून्य दो छः छः नौ पर संपर्क करें। जय हिंद, Swaraj Abhiyan मीडिया।